नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। बिहार के Siwan जिले से इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें कि Siwan जिले के महादेवा ओपी थाना इलाके के सलेमपुर महादेवा में एक मकान में कई वर्षों से जिसमें फरोशी का धंधा चलाया जा रहा था। तस्वीरों में साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि जब महादेवा ओपी थाने की Police ने उस मकान में रेड की तो वहां से एक गोरखपुर की लड़की और एक Siwan के अंदर की रहने वाली महिला को वहां से पकड़ा गया। तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं जो कि महादेवा ओपी थाने के एएसआई सुधीर कुमार सिंह दलबल के साथ पहुंचे जब स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना महादेवा ओपी थाने की Police को दी। स्थानीय लोगों ने फोन पर Police को यह बताया था कि यहां पर अवैध तरीके से Sex रैकेट का धंधा वर्षों से किया जा रहा है। हालांकि शर्म की वजह के कारण मोहल्ले के लोग शिकायत नहीं कर रहे थे, लेकिन जब इस मकान में बाहर से कुछ लड़के और कुछ असामाजिक तत्वों का आना जाना शुरू हुआ और वहां पर जिस्म का जो फरोशी का धंधा है वो वहां पे दिन प्रतिदिन बढ़ता गया, तो अब मोहल्ले वालों से रहा नहीं गया और उसके बाद से मोहल्ले के लोगों ने Police को सूचना दे दी। तस्वीरों में साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि दो गिरफ्तारियां हुई है। एक लड़की है जो कि नशे की हालत में थी और वहां पर लोग बता रहे थे कि कुछ बाहर से युवक आए हुए थे, कुछ आ, सरकारी कर्मी भी वहां पे जाते थे और ऐसा पता चल रहा है कि शिक्षा विभाग के कुछ वहां पे लोग जाते थे और कुछ बाजार से भी बिजनेसमैन जाते थे और वहां पर लड़कियों को परोसा जाता था। तो बिल्कुल आपको बता दें कि गोरखपुर से लेकर के मोतिहारी और उत्तर प्रदेश के कई इलाकों से लड़कियों को बुलाया जाता था। फिलहाल आप देख सकते हैं एक्सक्लूसिव आपको हम सबसे पहले ATN LIVE पर सुपर एक्सक्लूसिव दिखा रहे हैं जो कि Police रेड कर रही है और वहां पर हमारी टीम मौजूद थी। ATN LIVE पर सबसे पहले और सुपर एक्सक्लूसिव यह वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं कि Police ने कैसे सलेमपुर महादेवा इलाके में रेड की और वहां से Sex रैकेट का बड़ा भंडाफोड़ कर दिया। तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं स्थानीय लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी है और यही वह मकान है जिसमें जिसमें फरोशी का धंधा वर्षों से चल रहा था। तो बिल्कुल एक बार और आपको बता दें कि स्थानीय लोग काफी ज्यादा आक्रोशित थे और सबसे बड़ी बात तो यह है कि महादेवा ओपी थाना इलाके में इस तरीके का आ, काम हो रहा था। आखिरकार कहां थे वो पुलिसकर्मी? क्यों नहीं उन्हें पता था कि हमारे इलाके में Sex रैकेट का धंधा किया जा रहा है और वो भी एक सरकारी कर्मी के आवास पर। तो बिल्कुल ये आप देख लीजिए। और सबसे बड़ी बात है कि जो पुलिसकर्मी एएसआई सुधीर कुमार सिंह वहां पर पहुंचे स्थानीय लोगों की शिकायत करने के बाद से, तो वहां पर जिस तरीके से रूम की तलाशी लेनी चाहिए थी उन्होंने लेना ठीक नहीं समझा। जब मीडिया वाले इनसे बात करना चाह रहे थे तो ये बार-बार अंदर रूम की तरफ बुला ले रहे थे और वहां पर एक बैग भी मिला था, उस बैग को भी उन्होंने चेकिंग नहीं किया कि आखिरकार इस बैग में क्या कुछ रखा गया है। ऐसे कई तरह के सवाल है जिसको लेकर के महादेवा ओपी थाने के पुलिस कटघरे में खड़ी दिखाई देती है। तो बिल्कुल एक बार फिर से आप तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं कि कैसे Siwan के महादेवा ओपी थाना इलाके के सलेमपुर महादेवा नदी के किनारे एक मकान में कई वर्षों से Sex रैकेट का धंधा चल रहा था। स्थानीय लोगों ने आजिज होकर के पुलिस को सूचना दी, पुलिस मौके पर पहुंची और वहां से एक महिला सहित एक लड़की को गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है कि जो महिला है वो मास्टरमाइंड है और वही वहां की आ, आ, मालकिन थी जो कि लड़कियों को बाहर से बुलाती थी और एक जो लड़की की गिरफ्तारी हुई है वो गोरखपुर की रहने वाली बताई जा रही है, नशे की हालत में थी। आ, तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि वहां पे गिरफ्तारी करने के बाद से एएसआई सुधीर कुमार सिंह ने दोनों को पकड़ी गई महिलाएं और फिर आ, जो लड़की है उसे Siwan के महिला थाना में ले जाकर के छोड़ा गया। तो बिल्कुल ये आप तस्वीर देख सकते हैं, हम आपको ATN LIVE पर सुपर एक्सक्लूसिव तस्वीर दिखा रहे हैं कि कैसे महादेवा ओपी थाना इलाके के सलेमपुर में जिसमें फरोसी का और Sex रैकेट का धंधा फल फूल रहा था और पुलिस को इसकी तनिक भी जानकारी नहीं थी। तो बिल्कुल इसको लेकर के अगर स्थानीय लोगों ने सूचना नहीं दी रहती तो शायद पुलिस को इसकी उस दिन भी जानकारी नहीं रहती। देखना होगा कि पुलिस इस मामले में और क्या कुछ खंगालती है। तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। ATN LIVE के लिए चंदन कुमार, Siwan.
थी। डेली डेली ये सब तो करती है, हम लोग को पता है, लेकिन हम लोग नहीं बोलते थे।
क्या करती है?
वही धंधा, गलत धंधा करती है।
गलत धंधा सर।
अच्छा।
और उसके बाद क्या बोला जाता है कि मतलब नदी के पास हम लोग थे तो ये लोग अपने में झगड़ा कर रही थी तो हम लोग नहीं बोले।
हम्म।
पी कर पूरा नशा में थी, ठीक है।
और सर प्रतिदिन इसमें पी कर माइक में हम लोग का माई बहन सब
लड़के।
लड़की भी और पूरा गाली हम लोग पढ़ने वाला लड़का है सर, और मोहल्ला पूरा खराब हो गया।
आती है, गाली गलौज करता है। सर हम लोग का मोहल्ला पूरा खराब कर दिए सर। हम लोग पढ़ने वाला स्टूडेंट है लोग, हम लोग का प्रभाव पड़बे करेगा, ये सब गंदा काम होगा तो।
मतलब देखिए सर, हम लोग खा कर टहलते हैं ना, तो उसमें भी मैं लोग हम लोग को टहलने में
तो यहाँ पे क्या बाहर से भी लोग आते हैं क्या लड़के?
बाहर से भी आता है, बाहर से भी लड़की लड़की करता है सब गंदा काम।
साहेब, साहेब देखिए एक मिनट, साहेब, साहेब है नो, जो मतलब बड़ा बड़ा पदाधिकारी है वो, और उसके बाद क्या बोला जाता है बिजनेसमैन।
जी ऑफिस। दो तीन दिन पहले तीन चार लड़कियां
हाँ,
किस तरह के पदाधिकारी यहाँ पे आते हैं? कौन पदाधिकारी?
यहाँ पे मतलब जैसे देखिए शिक्षा वाला, हाँ
Siwan सब शिक्षा विभाग से सर। ऐसा
अच्छा,
हाँ
तन गुदरा उठा कर देख लीजिए
वो लोग भी आते हैं यहाँ
हाँ, वो
ना, इसमें कितना होगा
पर।
लोग भी आते हैं।
सर।
तो आप लोगों को रोकना चाहिए था, मोहल्ले के लोगों को जुट कर बड़े अधिकारियों को सूचना देनी चाहिए थी।
देखिए सर, हम लोग,
सर हम लोग छोटे बात है ना, हम लोग का बात कोई नहीं सुनता।
हम लोग क्या पता है।
हम्म, हम्म। ये आप अब तो हो गया ना, बताइए, सब लोग चला गया है। आप कौन हैं?
हम उनका फ्रेंड हैं, हम लोग काम करते हैं नर्स में।
कौन, किनके फ्रेंड है?
उनकी हम
मैंने किन के?
अरे वो हमारे फ्रेंड है।
ये जो लड़की है।
हाँ।
अच्छा।
क्या नाम भाभी बता रही है
हाँ वही तो वही तो बोल रहे हैं।
आपका कहाँ घर है?
आ, अंदर घर है।
तो यहाँ की सिवान में क्या कर रही हैं आप?
डेरा डेरा लेकर हम काम करते हैं।
क्या करती हैं काम आप?
नर्स के काम करते हैं।
कहाँ पर?
सब डायरेक्ट डॉक्टर के पास।
आशा आशा का
कौन डॉक्टर?
आशा ही काम करते हैं हम लोग। परसेंट हाँ परसेंट लाते हैं।
आशा का काम करती हैं। आशा का कार्ड उड है कुछ आपके पास?
ना ऐसी प्राइवेट
नहीं कार्ड नहीं है। ऐसे प्राइवेट में हम करते हैं। बस यही बात है। नहीं हम चोरी करते हैं नहीं छिनारी करते हैं नहीं हम किसी दूसरे पर नहीं मिला है कुछ नहीं मिला है।
प्राइवेट में करते हैं। आशा का कुछ होगा ना कार्ड आपके पास कुछ पहचान पत्र होगा ना? कहाँ आशा है आप?
ऐसे हम परसेंट देते हैं लेते हैं।
आशा आप कहाँ है ये बताइए ना। आशा का काम करती हैं तो कहाँ पे आप आशा है?
कौन अस्पताल में होगा ना कुछ ना कुछ होगा।
नहीं नहीं, कहीं होगा ना, गाँव से आशा होंगी या कहीं तो होंगी ना, कहाँ पे?
नहीं नहीं जैसे हम लोग हितई नाता सब परसेंट आते हैं हम डॉक्टर के पास लेके जाते हैं।
और लोगों का आरोप है कि यहाँ पे आप गलत काम करवाती हैं, धंधा करवाती हैं लड़की को बुलाकर।
नहीं गलत है। नहीं नहीं तो पकड़ पकड़िए किसको पकड़े हैं कहाँ का पकड़े हैं हमको पक्का कुछ नहीं है।
तो ये तो लड़की, ये तो लड़की नशा में है, शराब के नशे में है, वो लोग बता रहे हैं।
हाँ। हाँ यही बात।
बताइए।
यही बात है आपका बताइए जो बात है वो बता दिया।
ये कैसे आ गई आपकी दो ये?
तो ये तो बोल रही है कि भाभी हैं आप आप बोल रही हैं कि दोस्त है।